नमस्कार साथियों, Riyan learning concept के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। पिछले वीडियो में हमने critical theory, जो कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है, उस वीडियो का पार्ट फर्स्ट हमने बनाया था। Critical theory को हमने सिंपल वे में समझा था। हमने critical theory का मीनिंग जाना था कि critical theory और critical theory और ट्रेडिशनल थ्योरीज में क्या डिफरेंस है। आज के हमारा इस वीडियो में हम critical theory का पार्ट टू कवर करेंगे और मेरे द्वारा आज के इस वीडियो में critical theory का एक डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन प्रेजेंट किया जाएगा। आज हम इस वीडियो में इन जनरल critical theory समझेंगे। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि critical theory का इंटरनेशनल रिलेशंस के फील्ड में यूज कैसे किया जाता है, critical theory का मीनिंग क्या है और थ्योरी किसे कहते हैं और critical theory ट्रेडिशनल थ्योरी से किस प्रकार भिन्न है। <clears throat> ये वीडियो एक्चुअली विद्यार्थियों के लिए थोड़ा समझने में कठिन होता है और <clears throat> कॉन्सेप्चुअली कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट है, इसलिए हमारे द्वारा इस जो इस टॉपिक के ऊपर आपको समझने में और समझाने के लिए हेल्प की जाएगी। देखिए, पिछले वीडियो में हमने जो जो कुछ पढ़ा था, पिछले व्याख्यान में हमने जो कुछ सीखा था, उस व्याख्यान को हम समराइज कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। हमने पहले सबसे पहले जाना थ्योरी क्या होती है। Theory a body of knowledge है, a setup set of interrelated ideas and concept है। और ट्रेडिशनल थ्योरीज क्या होती हैं? ट्रेडिशनल थ्योरीज वो थ्योरीज होती हैं जो स्टेटस को स्टेटस को यानी कि यथास्थिति को मेंटेन, सपोर्ट और लेजिटिमाइज करने का प्रयास करती हैं। जबकि critical theory क्या होती है? Critical theory एक्चुअली में सोसाइटी के सोसाइटी को क्रिटिसाइज करती है critical theory, और ट्रेडिशनल थ्योरीज के क्रिटिसिज्म के रूप में critical theory का डेवलपमेंट हुआ। देखिए आप, मैं आपको सबसे पहले critical theory का मीनिंग बता देता हूँ, अर्थ बता देता हूँ। इस वीडियो में हम क्या-क्या समझने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इस वीडियो में हम ये जानना चाहेंगे कि सबसे पहले तो हम फ्रैंकफर्ट स्कूल के बारे में पढ़ेंगे। फ्रैंकफर्ट स्कूल ये जो टर्म है इसका क्या अर्थ है, हम ये देखेंगे फ्रैंकफर्ट स्कूल का क्या अर्थ है। दूसरा हम ये जानेंगे थियोडोर एडोर्नो जो कि एक क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं, इनकी एक कॉन्सेप्ट है कल्चर इंडस्ट्री। कल्चर इंडस्ट्री सांस्कृतिक उद्योग।
जो भी विद्वान साथी NET JRF, assistant professor, UPSC और व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं या फिर पॉलिटिकल साइंस में अपनी कमांड हासिल करना चाहते हैं, पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट में जो इंटरेस्टेड हैं, कॉन्सेप्चुअली पकड़ अपनी मजबूत करना चाहते हैं, अपनी समझ विकसित करना चाहते हैं, राजनीति विज्ञान को एक मजबूत तरीके से आप समझ, समझना चाहते हो, तो आप Riyan learning concept के यूट्यूब चैनल में हमारे द्वारा जितने भी टॉपिक पढ़ाए गए हैं उन सभी टॉपिकों को पढ़ सकते हो। देखो थियो, थियोडोर अडोर्नो, थियोडोर अडोर्नो एक क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं, इन्होंने कॉन्सेप्ट दिए कल्चर इंडस्ट्री की। दूसरे हमारे थिंकर हैं critical theorist Max Horkheimer. Max Horkheimer की एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इंस्ट्रूमेंटल रैशनैलिटी, वो समझेंगे हम। इंस्ट्रूमेंटल रैशनैलिटी। चौथे हमारे क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं हर्बर्ट मर्क्यूजे। हर्बर्ट मर्क्यूजे। मेरी आप सभी साथियों से हम्बली रिक्वेस्ट है कि आप मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप दूसरे विद्यार्थियों को भी, विद्यार्थियों तक भी ये वीडियो पहुँचाएँ, पहुँचाएँ ताकि यूट्यूब पर उन सभी विद्यार्थियों को तैयारी करने वाले राजनीति विज्ञान के सभी विद्यार्थियों को एक डेडिकेटेड हेल्प हो सके। ये वीडियो आपके लिए बहुत हाईली यूजफुल और हाईली बेनिफिशियल होगा। आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, ध्यान से सुनें। हर्बर्ट मर्क्यूजे, हर्बर्ट मर्क्यूजे की जो कॉन्सेप्ट है वन डायमेंशन मैन, इनकी बहुत प्रसिद्ध किताब भी है वन डायमेंशन मैन। एक कंजू, कंज्यूमरिस्ट सोसाइटी, उसकी भी एक कॉन्सेप्ट है, वो भी समझेंगे। सेकंड पीढ़ी के क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं यूर्गेन हेबरमास, इनकी एक कॉन्सेप्ट है communicative, communicative action and communicative rationality.
ये वीडियो आपके लिए थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, तो आप कॉपी पेन नोटबुक लेकर बैठ जाइए और मेरे साथ साथ ध्यान से सुनिए, ध्यान से जुड़े रहिए, ताकि critical theory की जो आपकी कंप्लीट कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए, critical theory आपके समझ में आ जाए। ये दो कॉन्सेप्ट हम समझेंगे। हमने पहले भी बताया कि critical theory के तीन प्रकार के जनरेशन है। फर्स्ट जनरेशन थ्योरिस्ट, जिनमें हम Theodor Adorno, Max Horkheimer, Walter Benjamin और हर्बर्ट मर्क्यूजे को शामिल करते हैं। सेकंड जनरेशन थ्योरिस्ट में हम यूर्गेन हेबरमास को शामिल करते हैं। थर्ड जनरेशन थ्योरिस्ट में हम नैन्सी फ्रेजर, शेला बेन अबीब और एक्जेल होनेथ को शामिल करते हैं, जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में समझाया। अब हम critical theory, आलोचनात्मक सिद्धांत, पिछले वीडियो में हमने तो हमारा जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि इंटरनेशनल रिलेशन के फील्ड में critical theory का यूज किस प्रकार किया जाता है और ट्रेडिशनल थ्योरी से critical theory किस प्रकार भिन्न है, वो हमने पिछले वीडियो में समझा था। और इस वीडियो में हम ये समझने वाले हैं कि critical theory, critical theory जो है वो फ्रैंकफर्ट स्कूल से कैसे जुड़ी और फिर थियोडोर एडोर्नो और अपने जो हर्बर्ट मर्क्यूजे, मैक्स होर्कहाइमर और यूर्गेन हेबरमास के विचार हम देखेंगे इसमें। देखो critical theory, critical theorist क्यों आई, critical theory आई क्यों? क्योंकि जो ट्रेडिशनल थ्योरी थी उनसे क्रिटिकल थ्योरिस्ट सेटिस्फाइड नहीं थे। पहली बात तो यही कि जो ट्रेडिशनल थ्योरी थी उनके क्रिटिसिज्म के रूप में डेवलप हुई और ट्रेडिशनल थ्योरी से क्या है कि ये जो क्रिटिकल थ्योरिस्ट थे ये सेटिस्फाइड नहीं थे, तो इन्होंने सोसाइटी के सोशल इंक्वायरी के एक नए मोड को प्रोपाउंड किया। एक सोशल इंक्वायरी के नए मोड को प्रोपाउंड किया। कहने का मतलब ये है कि एक नए, नया तरीका खोजा इन्होंने सोशल इंक्वायरी के नए मोड, नए तरीके को प्रतिपादित किया गया, प्रोपाउंड किया गया। दूसरा पॉइंट है स्टेटस को, यथास्थिति, समाज में जो यथास्थिति है, जो प्रेजेंट कंडीशन है, प्रेजेंट सिचुएशन है, उसको बदलने का प्रयास किया गया। यथास्थिति।
तीसरा पॉइंट ये है कि जो क्रिटिसिज्म, जो क्रिटिसाइज नेचर है, उसको अडॉप्ट किया गया। क्रिटिसाइज नेचर, क्रिटिसाइज नेचर को अडॉप्ट किया गया। अगला पॉइंट लिखो, ट्रेडिशनल थ्योरी, ट्रेडिशनल जो परंपरागत सिद्धांत थे उनसे सेटिस्फाइड नहीं थे। ट्रेडिशनल थ्योरी से सेटिस्फाइड नहीं थे। इनका टारगेट, टारगेट था greater human emancipation and liberation, hidden power structure को बाहर निकालना, अनवील करना, हिडन पावर स्ट्रक्चर को अनकवर करना, अनावरण करना, हिडन ऑपरेशंस, हिडन डोमिनेशंस को एक्सपोज करना। ये सभी critical theory के उद्देश्य थे जो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताए हैं, तो वहाँ पर जाकर के आप पिछले वीडियो में रिवाइज कर सकते हैं। आज हम क्या पढ़ रहे हैं उसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले institute of social research, institute of social research की स्थापना कहाँ की गई? सामाजिक संस्थान, सामाजिक अनुसंधान का संस्थान जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में इसकी स्थापना की गई, या हम कह सकते हैं इसको फ्रैंकफर्ट स्कूल। आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं फ्रैंकफर्ट स्कूल से कि फ्रैंकफर्ट स्कूल क्या है। फ्रैंकफर्ट स्कूल, फ्रैंकफर्ट स्कूल की स्थापना 1923 में की गई, जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में। फ्रैंकफर्ट स्कूल की स्थापना फ्रेडरिक पोलक और फेलिक्स वेल ने की। फ्रेडरिक पोलक, ये फैक्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। फ्रेडरिक पोलक और फेलिक्स वेल, फेलिक्स वेल, इन दोनों ने फ्रैंकफर्ट स्कूल को फाउंड किया गया, फाउंडर हैं, founder of Frankfurt school. Frankfurt school के फ़र्स्ट डायरेक्टर का नाम था Karl Grunberg, first director Karl Grunberg. ये फ्रैंकफर्ट स्कूल के फ़र्स्ट डायरेक्टर बनते हैं। फ्रैंकफर्ट स्कूल से क्या तात्पर्य है? फ्रैंकफर्ट स्कूल से तात्पर्य है कि फ़र्स्ट जनरेशन के जितने थ्योरिस्ट हैं, थिंकर्स हैं, स्कॉलर्स हैं, सेकंड जनरेशन के जो थ्योरिस्ट हैं, थिंकर्स हैं, स्कॉलर्स हैं, थर्ड जनरेशन के थ्योरिस्ट हैं, उन सभी की रिसर्च, उन सभी की अप्रोच, वो जो उनकी क्रिटिकल अप्रोच है, उन सभी को मिलाकर के फ्रैंकफर्ट स्कूल कहा जाता है। फ्रैंकफर्ट स्कूल एक फ्रैंकफर्ट स्कूल एक इंटरडिसिन इंटरडिसिप्लिनरी थिंक टैंक है, अंत अनुशासनात्मक थिंक टैंक। कहने का मतलब है इंटर डिसिप्लिनरी थिंक टैंक। इस वीडियो को आप शेयर कीजिए, अगर पसंद आता है तो लाइक कीजिए, अपने मित्रों के पास भेजिए, अगर अच्छा लगता है तो कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि मेरे को मोटिवेशन मिले, एनकरेजिंग मिले और मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा पॉलिटिकल साइंस के विभिन्न कॉन्सेप्ट हैं, आइडियोलॉजीज़ हैं, थ्योरीज हैं, सभी पर मैं वीडियो लेकर आऊँ ताकि आपको फ़ायदा उसे मिल सके। तो इंटरडिसिप्लिनरी थिंक टैंक, इसका मतलब समझिए आप, फ्रैंकफर्ट स्कूल में इंटरडिसिप्लिनरी थिंक टैंक है। कहने का मतलब ये है कि इसमें सभी सब्जेक्ट्स के, सभी डिसिप्लिन के, जितने भी डिसिप्लिन हैं, सभी सब्जेक्ट हैं, सभी फील्ड हैं, उन सभी के थ्योरिस्ट और स्कॉलर शामिल रूप से शामिल हैं। कहने का मतलब इसमें पॉलिटिकल साइंस के स्कॉलर भी हैं, political theory, sociology, philosophy, international relation के स्कॉलर भी हैं, साइकोलॉजी के भी स्कॉलर हैं, मतलब अस्तित्ववाद के स्कॉलर, एग्जिस्टेंट एग्जिस्टेंशियलिज्म के भी इसमें स्कॉलर हैं, और भी कई सब्जेक्ट के स्कॉलर इसमें साथ आते हैं, इसलिए इसको इंटर डिसिप्लिनरी थिंक टैंक भी कहा जाता है। Psychology, political science, political theory, sociology, psychoanalysis, psychoanalysis, philosophy, economics, international relations, ये जितने भी सब्जेक्ट हैं इन सभी के स्कॉलर, जितने भी सब्जेक्ट मैंने लिखे हैं, जितने भी डिसिप्लिन मैंने लिखे हैं, इन सभी के जो भी स्कॉलर हैं, थ्योरिस्ट हैं, विद्वान हैं, उन सभी के थ्योरिस्ट जितने भी थिंकर हैं, इन सभी को फ्रैंकफर्ट स्कूल में शामिल किया जाता है। इन सभी की अप्रोच को इसमें शामिल किया जाता है। फ्रैंकफर्ट स्कूल का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है क्रिटिकल, क्रिटिसाइज करना, क्रिटिसाइज नेचर। एक ऑब्जेक्टिव है फ्रैंकफर्ट स्कूल का मानव मुक्ति, ग्रेटर ह्यूमन इमांसिपेशन भी कह सकते हैं हम, greater liberation, greater freedom, human emancipation, मानव मुक्ति। एक ऑब्जेक्टिव फ्रैंकफर्ट स्कूल का है जो ऑपरेशंस हैं, जो डिप्रेशंस हैं, रिप्रेशंस हैं, हिडन पावर स्ट्रक्चर है, उसको अनकवर करना, जो समाज में जो दबे हुए वर्ग हैं उनकी वॉइसेज को बाहर निकालना। हम कह सकते हैं कि hidden, hidden forms of oppression and repression, dominations, suppressions, इन सभी को अनकवर करना। हिडन पावर स्ट्रक्चर है, जो छुपी हुई पावर स्ट्रक्चर है, उसको बाहर निकालना, ये इसका मूल उद्देश्य है फ्रैंकफर्ट स्कूल का। इसको आ, इसको आगे देखो आप, <clears throat> उन्नीस सौ सैंतीस में, 1937 में फ्रैंकफर्ट स्कूल के निदेशक डायरेक्टर बनते हैं मैक्स होर्कमायर। नाइनटीन उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस में मैक्स होर्कमायर फ्रैंकफर्ट स्कूल के डायरेक्टर बनते हैं। कौन सी स्कूल के? फ्रैंकफर्ट स्कूल के डायरेक्टर बनते हैं। क्योंकि ये जब डायरेक्टर बनते हैं उससे पहले जो फ्रैंकफर्ट स्कूल का जो ऑब्जेक्टिव था वो जो मार, जो मार्क्सवाद था, मार्क्सवाद का रिवीजन करना था, मार्क्सवाद में संशोधन करना था, वही मार्क्सवाद की जो अप्रोच थी, मार्क्सिस्ट अप्रोच थी, उसी ऑब्जेक्टिव को वो अटेंड कर रहे थे। मैक्स होर्कमायर क्या करते हैं, मेर मैक्स होर्कमायर ये उन्नीस सौ सैंतीस में फ्रैंकफर्ट स्कूल के डायरेक्टर बनते हैं। फ्रैंकफर्ट स्कूल के क्या बनते हैं? डायरेक्टर, डायरेक्टर बनते हैं। फ्रैंकफर्ट स्कूल के क्या बनते हैं? डायरेक्टर। और 1937 में मैक्स होर्कमायर के द्वारा एक आर्टिकल लिखा जाता है, traditional theories and critical theories. Article publish होता है न्यूज़पेपर में, traditional theories and critical theories. ये जो critical theories है, ये जो टर्म है, ये critical theories जो फ्रेज है, ये फ्रेज मैक्स होर्कमायर के द्वारा ही कोइन की गई है। इसी आर्टिकल में मैक्स होर्कमायर के द्वारा ये फ्रेज कोइन की जाती है और critical theories का अर्थ भी बताया जाता है। मैक्स होर्कमायर बताते हैं कि ट्रेडिशनल थ्योरीज और critical theories में डिफरेंस क्या है। इस आर्टिकल का यही टाइटल है, traditional theories and critical theories, difference between traditional and critical theories, दोनों में क्या अंतर है। ट्रेडिशनल थ्योरीज हैं वो स्टेटस को, को मेंटेन रखना चाहती हैं, हिडन पावर स्ट्रक्चर को छुपा कर रखना चाहती हैं, जबकि critical theories स्टेटस को को बदलना चाहती हैं, चेंज करना चाहती हैं, ह्यूमन इमांसिपेशन पर जोर देती हैं और सोशल चेंज पर बल देती हैं। तो critical theories का जो नेचर है वो क्रिटिसाइज टाइप का है, क्रिटिसाइज टाइप का है। इसके बाद हम देखते हैं कि फ्रैंकफर्ट स्कूल जो है, फ्रैंकफर्ट स्कूल, फ्रैंकफर्ट स्कूल का जो ऑब्जेक्टिव है, यहाँ से शुरुआत करते हैं। ट्रेडिशनल थ्योरीज जो हैं, ट्रेडिशनल थ्योरीज, ट्रेडिशनल थ्योरीज जो है, ट्रेडिशनल थ्योरीज का मतलब है लिबरलिज्म, फंक्शनलिज्म, रियलिज्म, ये सारी थ्योरीज हैं। वो एक्चुअली में क्या है कि स्टेटस को, को मेंटेन रखना चाहती हैं, जो ग्रुप पावर में है उस ग्रुप को चैलेंज नहीं करने देती। ये थ्योरीज किसी के लिए बनाई जाती हैं, किसी के द्वारा बनाई जाती हैं। जो ग्रुप पावर में है उनके लिए ये ये थ्योरीज बनाई जाती हैं। तो इस इन थ्योरीज में क्या होता है, जो डोमिनेशंस, जो प्रभुत्व है, डोमिनेशंस और सप्रेशन हिडन रहता है। क्या रहता है? हिडन रहता है, हिडन हिडन रहता है वो। ये थ्योरीज एक्चुअली में जो डोमिनेशंस हैं, जो सप्रेशंस हैं, उन सबको हिडन करके रखती हैं, छुपा करके रखती हैं। जबकि critical theories क्या करती हैं, critical theories, ये critical theories क्या करती हैं, इस हिडन पावर स्ट्रक्चर को अनकवर करने का काम करती हैं। क्या करती हैं? अनकवर, अनवील करने का काम करती हैं, अनकवर करने का काम करती हैं, खोलने का काम करती हैं, उसको बाहर निकालने का काम इनके द्वारा किया जाता है। ये critical theories actually in critical theories के लिए गाइडलाइन प्रिंसिपल क्या है, जो गाइडिंग प्रिंसिपल है इनके लिए, जो इनको दिशा दिखा रहा है वो सिद्धांत कौन सा है। ये critical theories, ये जो क्रिटिसाइज नेचर है, ये क्रिटिसाइज नेचर कहाँ से अडोप्ट कर रही हैं, कहाँ से बोरो कर रही हैं, कहाँ से दिशा निर्देश प्राप्त कर रही हैं, कहाँ से गाइडलाइन प्राप्त कर रही हैं। तो इनके लिए गाइडिंग प्रिंसिपल कौन है वो ध्यान दीजिए आप, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। गाइडिंग प्रिंसिपल, इन थ्योरीज के लिए जो गाइडिंग प्रिंसिपल्स है वो है कार्ल मार्क्स की एक थीसिस, कार्ल मार्क्स की एक थीसिस मैं लिख देता हूँ। Critical theories के लिए गाइडिंग प्रिंसिपल जो इनको दिशा दिखा रहा है वो कौन है, वो है कार्ल मार्क्स की एक थीसिस है। कार्ल मार्क्स की थीसिस है eleventh thesis on Feuerbach. Karl Marx ने थीसिस लिखी है इलेवेंथ थीसिस ऑन फ्यूरबैक। इसमें उन्होंने एक फ्रेज दी है, फ्रेज ये दी है कि दार्शनिकों ने हमेशा संसार की व्याख्या की है, प्रश्न लेकिन संसार को बदलने का है। Philosophers have Philosophers have interpreted, interpreted the world, लेकिन पर्सन चेंज का है, लेकिन पर्सन क्या है, चेंज का है। पॉइंट क्या है, चेंज करने का है। Point change it, what point क्या है, चेंज it. दार्शनिकों ने हमेशा विश्व की व्याख्या की है, बदलने, इसके बदलने पर विचार इन्होंने नहीं किया। प्रश्न है बदलने का। तो ये जो थीसिस है कार्ल मार्क्स की, ये थीसिस क्रिटिकल थ्योरिस्ट के लिए एक गाइडिंग प्रिंसिपल का काम करती है, उनको, उनको दिशा दिखाती है, उनको टॉर्च, टॉर्च का उनके लिए काम करती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कार्ल मार्क्स की इस थीसिस से क्रिटिकल थ्योरिस्ट अपना नेचर ट्रेस करते हैं, अपना जो, जो क्रिटिकल, क्रिटिसाइज जो नेचर है वो ट्रेस करते हैं यहाँ से, कार्ल मार्क्स की इस थीसिस से। अब हम समझेंगे कि critical theory कितने प्रकार की होती है। Critical theories are two types. Critical theories are two types. पहली है इमानसिपेटरी थ्योरी, मुक्तिकारी। दूसरी है dialectics in nature, dialectics theory. इन दोनों का संक्षेप में मैं बता देता हूँ। इमानसिपेटरी थ्योरी का मतलब है critical theory नेचर में इमानसिपेटरी होती है, इसलिए critical theory को एक्चुअली में इमानसिपेटरी थ्योरी भी कहा जाता है, क्योंकि ये एक इंडिविजुअल के ट्रू फ्रीडम की बात करती हैं, उसकी फ्रीडम ऑटोनॉमी की बात करती हैं, उसके फ्रीडम और ऑटोनॉमी को इंक्रीज करने की बात करती हैं, उसके स्वतंत्रता में वृद्धि की बात करती हैं, ताकि वो इंडिविजुअल मजबूत हो सके, स्ट्रोंग हो सके। तो इंडिविजुअल की फ्रीडम, ट्रू फ्रीडम की बात करती हैं, इंडिविजुअल की फ्रीडम को इंक्रीज करने की बात करती हैं। डायलेक्टिक्स इन नेचर का मतलब है जितने भी कॉन्ट्राडिक्शंस होते हैं थ्योरीज में, जो ट्रेडिशनल थ्योरीज हैं उन सभी में जितने कॉन्ट्राडिक्शंस हैं उनको अनकवर करने का काम करती हैं, बाहर निकालने का काम करती है। जितने भी विरोधाभास हैं उनको सबको बाहर निकालने का काम ये critical theories करती हैं। उदाहरण के लिए मैं बताऊं कि मान लो कि लिबरलिज्म एक आइडियोलॉजी है, लिबरलिज्म, और लिबरल, लिबरलिज्म आइडियोलॉजी के द्वारा अगर ये क्लेम किया जाता है, लिबरलिज्म थ्योरी के द्वारा अगर ये क्लेम किया जाता है, ये बताया जाता है कि लिबरलिज्म यानी कि उदारवाद में स्वतंत्रता, न्याय, समानता आदि जो मूल्य हैं उनको सुरक्षित रखा जाता है। लेकिन critical theory क्या करेंगी, उन, उन एस्पेक्ट्स को हाईलाइट करेंगी लिबरलिज्म के, जिनसे ये पता चलेगी लिबरलिज्म में जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी आदि को छुपाया जा रहा है। वास्तव में लिबर्टी और जस्टिस जैसे वैल्यूज लिबरलिज्म में सुरक्षित नहीं है। तो इनका नेचर क्या होता है, डायलेक्टिक्स होता है। ये कॉन्ट्राडिक्शंस जितने भी होते हैं उनको बाहर निकालने का काम करती हैं। अब ये समझेंगे कि critical theory है, critical theory का राइज कैसे हुआ। राइज, critical theory का राइज, इसके पीछे दो कारण हैं, दो बहुत महत्वपूर्ण कारण हैं। फर्स्ट कारण है होलोकॉस्ट की जो घटना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता देता हूँ। होलोकॉस्ट प्री पर्सिक्यूशंस ऑफ, ये बता देता हूँ, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। दूसरी ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म में जो कमियां थी वो ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म, ये दो बातें बहुत महत्वपूर्ण है, ये दोनों बातें आपको समझनी है। होलोकॉस्ट की घटना क्या थी? होलोकॉस्ट की घटना ये थी कि <clears throat> अन्ना आरेंट एक हमारे थिंकर हैं, अन्ना आरेंट एक स्कॉलर हैं। अन्ना आरेंट एक्चुअली में क्या है कि उन्होंने न्यूयॉर्क में एक ट्रायल के दौरान ट्रायल लिया था, उन्होंने एक बहुत प्रसिद्ध बुक लिखी थी, Eichmann of Jerusalem. Eichmann of Jerusalem, Eichmann actually में क्या है कि नाजी पार्टी का एक ऑफिसर था जिसने हिटलर के आदेशों की पालना की थी। आइकमैन ने एक्चुअली में क्या किया, जो भी यहूदी लोग थे, यहूदी पीपुल थे, ज्यूश पीपुल थे, उन सभी को क्या है कि गैस चैम्बर में ले जाकर के मार डाला, वहाँ पर डंप कर दिया उन्होंने। वो कंसंट्रेशन कैंप थे, जो कैंप जो लगाए गए थे, पोलैंड में एक कैंप था आस्टविज नाम का, उसमें 11 लाख यहूदियों को मारा गया था। ये एक बहुत बड़ी घटना है विश्व में, होलोकॉस्ट की घटना, इसको हम कहते हैं यहूदियों का खात्मा।
यहूदियों का खात्मा। कई लाख यहूदियों को मतलब कि गैस चैम्बर में ले जाकर के हिटलर के द्वारा मार दिया गया। आइकमैन एक हिटलर का ऑफिसर था, हिटलर के आदेशों की पालना कर रहा था। अन्ना आरेंट ने आइकमैन का इंटरव्यू लिया, एक ट्रायल लिया था न्यूयॉर्क में। अन्ना आरेंट अपनी book Jerusalem, Eichmann of Jerusalem एक बुक लिखती है अन्ना आरेंट। उस बुक में अन्ना आरेंट लिखती हैं कि आइकमैन से मैंने ये पूछा कि तूने इतने लोगों को मार दिया, इतने जूश पीपल को मार दिया, इतने यहूदियों को मार दिया, क्या तुम्हें गिल्टी फील नहीं हुई, क्या तुम्हें दुख नहीं हुआ, क्या तुम्हें आत्मग्लानि नहीं हुई? तो आइकमैन ने जवाब दिया कि मुझे कोई आत्मग्लानि नहीं है, जैसा मुझे हिटलर के द्वारा निर्देश दिए जा रहे थे, हिटलर के द्वारा निर्देश दिए जा रहे थे, वो सभी निर्देशों की पालना मैं कर रहा था। मेरे ऊपर के अधिकारियों के द्वारा जो मुझे आदेश और निर्देश दिए जा रहे थे उनको सिर्फ मैं पालना कर रहा था। तब अन्ना आरेंट चौंक गई कि इतनी हत्याएं करने के बाद भी आइकमैन जैसे व्यक्ति को एक्चुअली में गिल्टी फील क्यों नहीं हुई। तो होलोकॉस्ट की घटना ने, होलोकॉस्ट की घटना ने, ये द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई थी ये घटना, जब कई लाख लोगों को मार दिया गया था, कई जूश पीपल को मार दिया गया। होलोकॉस्ट की घटना ने फ्रैंकफर्ट स्कूल के थ्योरिस्ट को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। जितने भी थ्योरिस्ट थे, जितने भी स्कॉलर्स थे, वो जर्मनी में थे और फ्रैंकफर्ट स्कूल भी जर्मनी में थी। तो जो होलोकॉस्ट की घटना उसने प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से इन सभी थ्योरिस्ट को प्रभावित किया, इनकी थिंकिंग को प्रभावित किया। तो critical theory जो है वो कहीं ना कहीं होलोकॉस्ट की घटना से भी प्रभावित है। एक्चुअली में होलोकॉस्ट की घटना ने यह बताया कि समाज में नैतिकता कहाँ गई। अभी हम उस पर चर्चा करेंगे, उसको समझने की कोशिश करेंगे। ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म, ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म ने क्या प्रेडिक्ट किया था, मार्क्सवाद ने क्या प्रेडिक्ट किया था, क्या कल्पना की थी? उसने कल्पना की थी कि समाजवाद के बाद, पूंजीवाद के बाद समाजवाद आएगा। भाई पूंजीवाद के बाद क्या आएगा? समाजवाद आएगा। पूंजीवाद का खात्मा कर देगा समाजवाद। लेकिन जो एडवांस कैपिटल कैपिटलिस्ट सोसाइटीज़ हैं, जो पूंजीवादी व्यवस्थाएं हैं, वो तो दिन प्रतिदिन क्या है कि मैच्योर होती जा रही थी और एकदम स्मूथली रन कर रही थी। तो कहीं ना कहीं यूरोप में और अमेरिका में कार्ल मार्क्स के जो प्रेडिक्शन थे कि कम्युनिज्म आएगा, लास्ट स्टेज है कार्ल मार्क्स की, कम्युनिज्म सोशल ऑर्डर है, वो तो कहीं आया ही नहीं, वो एक प्रेडिक्ट रह गया। तो कार्ल मार्क्स ने जो बोला था, कार्ल मार्क्स ने जो कल्पना की थी और यूरोप में जो परिवर्तन हो रहा था, थ्योरी और प्रैक्टिस में जो गैप था, इस गैप, थ्योरी और प्रैक्टिस में जो गैप था, थ्योरी जो कार्ल मार्क्स ने जो थ्योरी बनाई थी और प्रैक्टिस, प्रैक्टिकल थ्योरी और प्रैक्टिस में ये जो गैप था, ये गैप, इस गैप को समझने की कोशिश कर रहे थे क्रिटिकल थ्योरिस्ट।
एक प्रश्न तो ये उठता है, क्रिटिकल थ्योरिस्ट एक्चुअली में इस गैप को समझने की कोशिश कर रहे थे कि कार्ल मार्क्स ने जो प्रेडिक्ट किया था कि आदिम साम्यवाद आएगा, उसके बाद दास समाज आएगा, फिर सामंतवाद आएगा, उसके बाद पूंजीवाद आएगा, समाजवाद आएगा, साम्यवाद आएगा, लेकिन यूरोप में और अमेरिका में इसे विपरीत परिवर्तन हो रहे थे। कार्ल मार्क्स की जो सोच थी, थिंकिंग थी, वो कहीं ना कहीं फेल हो गई थी। तो इसके ऊपर इस गैप को ये पढ़ना चाह रहे थे। होलोकॉस्ट की घटना एक्चुअली में जितने भी एक पूरी की पूरी अकेला हिटलर जिम्मेदार नहीं था होलोकॉस्ट की घटना के लिए, अकेला हिटलर हिटलर जिम्मेदार नहीं था, पूरी की पूरी सोसाइटी जिम्मेदार थी। तो पूरी सोसाइटी ने इस प्रकार का व्यवहार कैसे किया? नाजी पार्टी के जितने भी सदस्य थे उन सब लोगों ने ये व्यवहार क्यों किया? इस प्रकार भी लोग क्या लोगों को ख़त्म कर सकते हैं, मार सकते हैं और उसको मान्यता भी दे सकते हैं? हिटलर को मान्यता भी मिली, हिटलर को लोगों ने स्वीकार भी किया, इस व्यवहार को स्वीकार किया। जो ये बिहेवियर है, जो व्यवहार है, ये बिहेवियर है, इस बिहेवियर के कारण ये पूरी की पूरी अप्रोच प्रभावित होती है। critical theory वाली अप्रोच पूरी की पूरी क्या एक्चुअली से इफेक्ट होती है, अफेक्ट होती है, प्रभावित होती है कि इस प्रकार का बिहेव लोग कैसे कर सकते हैं। तो ये भी क्रिटिकल थ्योरिस्ट के लिए एक बहुत बड़ा प्रश्न था, बहुत ही बड़ा प्रश्न था। देखो मैं समझाता हूँ आपको, हमारे समाज में एक्चुअली में मॉरल स्फेयर है, नैतिक क्षेत्र है, मॉरल स्फेयर। हमारा एक सोशल स्फेयर है, सोशल फील्ड, सामाजिक क्षेत्र भी है, मॉरल स्फेयर एक हमारा कल्चरल स्फेयर है, सांस्कृतिक क्षेत्र। नैतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक और राजनीतिक क्षेत्र, पॉलिटिकल स्फेयर। आपको ध्यान देना है, बिना रुके बिना थके मेरे साथ जुड़े रहना है और तभी आपको एक critical theory पूरी समझ में आएगी। इस स्फेयर में एक्चुअली इतनी बड़ी सोसाइटी ने होलोकॉस्ट जैसी घटना को अंजाम दिया, कहीं ना कहीं नैतिक निर्णय, मॉरल जजमेंट जिसको कहते हैं हम, नैतिक निर्णय का जो प्रश्न है, नैतिक निर्णय का जो प्रश्न है उसको कहीं ना कहीं छोड़ दिया गया। जो मॉरल क्वेश्चन है, मॉरल जजमेंट है, उसको कहीं ना कहीं हमने अटेम्प्ट ही नहीं किया, हमने उसको छोड़ दिया, उसको छोड़ दिया। ये जो वैक्यूम है, ये वैक्यूम कौन भरेगा? ये इस वैक्यूम को भर दिया हिटलर ने। क्या भर दिया? हिटलर ने इस वैक्यूम को भर दिया। इस ये जो ये मॉरल जजमेंट वाला जो क्वेश्चन है, ये क्रिटिकल थ्योरिस्ट के लिए कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट रहा। क्रिटिकल थ्योरिस्ट एक्चुअली में जो ज्यूश पीपल, जो यहूदी लोग हैं, उनका जो परसिक्यूशन हुआ, जो उत्पीड़न हुआ, उनसे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। और क्रिटिकल थ्योरिस्ट के द्वारा अपनी पूरी की पूरी अप्रोच को इस इस, इससे प्रभावित हुई पूरी की पूरी अप्रोच। इसको आगे देखेंगे, पूरे को इसको आगे पढ़ेंगे। अभी देखिए तो हमने देखा, अब इसके बाद हम देखेंगे कि जो क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं, जो फ्रैंकफर्ट स्कूल है, फ्रैंकफर्ट स्कूल फ्रैंकफर्ट स्कूल, ये जो फ्रैंकफर्ट स्कूल है, इसमें कितने थिंकर शामिल हैं? Four thinker, Theodor Adorno, Herbert Marcuse, Max Horkheimer और सेकंड पीढ़ी के या सेकंड जनरेशन के युर्गेन हेबरमास। फ्रैंकफर्ट स्कूल, इन लोगों ने क्या किया, जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी थी, कैपिटलिस्ट सोसाइटी कैपिटलिस्ट सोसाइटी या जो मॉडर्निटी जिसको हम कह सकते हैं, आधुनिकता, इनमें जो समस्याएँ थी उसको पहचानने की कोशिश की, उसको डायग्नोसिस करने की कोशिश की, जो प्रॉब्लम थी उसको डिस्कवर किया, उसको डायग्नोसिस किया। क्या किया? डायग्नोसिस। क्यों डायग्नोसिस करने की कोशिश की? क्योंकि ऑर्थोडॉक्स जो मार्क्सिज्म है उसमें वो एक्चुअली जो एक इकोनॉमिक डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच है, वो आर्थिक नीतिवाद उपागम है। कार्ल मार्क्स का ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म जो एक सिद्धांत है वो एक्चुअली में इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म और डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद और आर्थिक नीतिवाद दो सिद्धांतों पर आधारित है। कार्ल मार्क्स कहते हैं कि सोसाइटी का जो बेस है, इधर समझिए आप, ये जो बेस है, बेस, ये बेस इकोनॉमिक नेचर का है। कैसा है? इकोनॉमिक नेचर का है। इसको समझने की कोशिश कीजिए। इसमें इकोनॉमिक नेचर में जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, उत्पादन के जो साधन है, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, जो फोर्सेज ऑफ प्रोडक्शन है, ये कैपिटलिस्ट क्लास के हाथ में है। किसके हाथ में? पूंजीपति वर्ग के हाथ में, कैपिटलिस्ट क्लास। और जो दूसरा वर्ग है, जो लेबर क्लास है, जो प्रोलेटेरिएट जिसको हम कहते हैं, जिसको हम श्रमिक वर्ग कहते हैं, उसके हाथ में क्या है कि वो वो जो उत्पादन के साधन हैं उन, उनको ओन नहीं करते हैं, वो सिर्फ लेबर करते हैं और सिर्फ मेहनत करते हैं। तो ये जो संबंध है, उत्पादन के संबंध, रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन के जो संबंध हैं ये इकोनॉमिक नेचर के हैं। कार्ल मार्क्स कहते हैं कि बेस बहुत इंपॉर्टेंट है, बेस को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं कार्ल मार्क्स।
और कार्ल मार्क्स कहते हैं कि जिस प्रकार का बेस होगा सुपर स्ट्रक्चर भी वैसी होगी, जिस प्रकार का आधार होगा अधिरचना भी वैसी होगी। ये क्या है? ये सुपर स्ट्रक्चर है, सुपर स्ट्रक्चर अधिरचना। ये सुपर स्ट्रक्चर किससे मिलके बनेगी? Customs, ideology, norms, culture, education आदि से मिलकर के सुपर स्ट्रक्चर बनेगी। कार्ल मार्क्स ने अपने सिद्धांतों में एक्चुअली में बेस को बहुत ज़्यादा महत्व दिया है, सुपर स्ट्रक्चर को कम महत्व दिया है, बहुत अधिक महत्व नहीं दिया है। सुपर स्ट्रक्चर के जो कल्चर और आइडियोलॉजी वाला एलिमेंट है, संस्कृति और विचारधारा वाला जो तत्व है, उसको कार्ल मार्क्स ने बहुत कम महत्व दिया है। जबकि ये क्रिटिकल थ्योरिस्ट कहते हैं, क्रिटिकल थ्योरिस्ट कहते हैं कि कार्ल मार्क्स से गलती कहाँ हुई, गलती हो गई यहाँ पर। कार्ल मार्क्स के इसी पॉइंट को वो पकड़ते हैं कि मार्क्सवादी उपागम है, ऑर्थोडॉक्स, ऑर्थोडॉक्स जो मार्क्सिज्म है, उसे गलती कहाँ हुई, कार्ल मार्क्स से गलती कहाँ हुई, तो इस पॉइंट को वो पकड़ते हैं। तो वो कहते हैं कि कल्चर और आइडियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो क्या काम करते हैं, फ्रैंकफर्ट स्कूल के जो थ्योरिस्ट हैं, फोर थिंकर हैं, ये करते हैं कि कैपिटलिस्ट सोसाइटी या पूंजीवादी समाज में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको डायग्नोसिस करने का काम करते हैं, उनको पहचानने का काम करते हैं। तो इसमें चार थिंकर हैं, वो रूट कॉज को पहचान रहे हैं, वो रूट कॉज को पहचान रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जो आपको दिखाया जा रहा है कैपिटलिस्ट सोसाइटी में, जो आपको दिखाया जा रहा है वो आपका भ्रम है। क्या है? वो आपका इल्यूजन है, इल्यूजन, इल्यूजन है, भ्रम है। इसी को कार्ल मार्क्स क्या कहते हैं? फॉल्स कॉन्शियसनेस भी कहते हैं, मिथ्या चेतना इसको कार्ल मार्क्स कहते हैं। इस इल्यूजन के पीछे आप जाओगे, इसके नेचर को आप स्टडी करोगे, तब आपको पता चलेगा कि ट्रू फ्रीडम क्या है, वास्तविकता क्या है। ये तो क्या है? इल्यूजन है। अभी इस वीडियो में हम पढ़ेंगे थियोडोर एडोर्नो। थियोडोर एडोर्नो, ये मैं आपको संक्षेप में समझाऊंगा। थियोडोर एडोर्नो, मैक्स होर्कहाइमर, फिर वीडियो का एंड कर देंगे। मैक्स होर्कहाइमर, Horkheimer, Theodor Adorno, Max Horkheimer और हर्बर्ट मर्क्यूजे, हर्बर्ट मर्क्यूजे और यूर्गेन हेबरमास। थियोडोर एडोर्नो की एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, मैक्स होर्केमायर की एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, हर्बर्ट मर्क्यूजे की एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। थियोडोर एडोर्नो की जो बुक है वो लिख लेते हैं हम कि वो कौन सी बुक है। Theodor Adorno, Max Horkheimer, the authoritarian personality, negative dialectics. The ये इनकी मेजर वर्क है, the authoritarian personality, the authoritarian personality, minima moralia, negative dialectics, minima moralia, negative dialectics. Max Horkheimer की जो बुक है वो देखिए आप, eclipse of reason, dialectics of enlightenment, eclipse of, eclipse of reason, dialectics of enlightenment. ये जो डायलेक्टिक्स ऑफ एनलाइटनमेंट जो बुक है ये को थियोडोर एडोर्नो के साथ इन्होंने लिखी थी, थियोडोर एडोर्नो के साथ मिलकर के लिखी थी। हर्बर्ट मर्क्यूजे की बुक है one dimension man, one dimension man. एक बुक है इरोज और सिविलाइजेशन, इरोज और सिविलाइजेशन, इरोज और सिविलाइजेशन। जुर्गेन और हेबरमास, जुर्गेन हेबरमास की जो बुक है वो बुक है मैग्नम ओपस, मैग्नम ओपस और magnum opus communicative action, important जो कॉन्सेप्ट है कम्युनिकेटिव एक्शन।
तो देख लीजिए आप थियोडोर एडोर्नो के द्वारा जो वर्क लिखे गए हैं, द अथॉरिटेरियन पर्सनैलिटी, दूसरा है मिनिमा मोरेलिया, तीसरा है नेगेटिव डायलेक्टिक्स, मैक्स होर्कमायर के द्वारा वर्क जो मेजर वर्क है eclipse of reason, dialectics of enlightenment, and ये जो बुक है ये थियोडोर एडोर्नो के साथ इन्होंने लिखी है। हर्बर्ट मर्क्यूजे की बुक है one dimension man, Eros and civilization. Jurgen Habermas की जो एक बुक है जो 12 साल का निचोड़ है उनका, उसको magnum opus and communicative action, ये नोट कर लीजिए आप। अभी हम थियोडोर एडोर्नो की एक कॉन्सेप्ट है, एक्चुअली थियोडोर एडोर्नो के कई निबंधों का एक कंपाइलेशन है, उसको हम कहते हैं कल्चर इंडस्ट्री। थियोडोर एडोर्नो एक है अपने Max Horkheimer, Herbert Marcuse and Habermas, Jurgen Habermas. इसकी जो कॉन्सेप्ट है जो इम्पोर्टेंट है वो कल्चर इंडस्ट्री की है। कल्चर ये समझा देता हूँ मैं आपको, संक्षेप में समझा देता हूँ, एक अलग से वीडियो में इन्हें हम डिटेल में पढ़ेंगे। मैक्स होर्कमायर की जो कॉन्सेप्ट है instrument, instrumental rationality, instrumental rationality. और हर्बर्ट मर्क्यूजे की जो कॉन्सेप्ट है वो है one dimension man, one dimension man. Habermas की जो कॉन्सेप्ट है communicative action, communicative action and rationality, rationality. आज इस वीडियो में हम कल्चर इंडस्ट्री को पढ़ेंगे जो थियोडोर एडोर्नो की। एक्चुअली क्या है कि ये चारों ही थिंकर क्या कर रहे हैं, ये जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको डायग्नोसिस कर रहे हैं, उनको पहचान रहे हैं, पहचान रहे हैं और उनको समाधान करने की भी कोशिश कर रहे हैं। यूर्गेन हेबरमास तो समाधान भी बताते हैं। अब देखो आप थियोडोर एडोर्नो की कल्चर इंडस्ट्री की कॉन्सेप्ट, ये एक्चुअली कॉन्सेप्ट क्यों आई? ये कॉन्सेप्ट इसलिए आई कि जो कार्ल मार्क्स ने जो प्रेडिक्ट किया है, जो कार्ल मार्क्स ने प्रेडिक्ट किया था कि पूंजीवाद के बाद समाजवाद आएगा, कैपिटलिस्ट ऑर्डर के बाद सोशल ऑर्डर आएगा, वो क्यों नहीं आया?
पूंजीवाद दिन प्रतिदिन क्यों मैच्योर होता गया, क्यों मजदूरों ने उसकी, उसका विरोध क्यों नहीं किया, आलोचना क्यों नहीं की, वो एकदम स्मूथली रन क्यों करता रहा। तो थियोडोर एडोर्नो इस बात का जवाब देते हैं, जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है, जो मॉडर्निटी है, उसमें जो प्रॉब्लम है, जो डायग्नोसिस हुई है, वो बता रहे हैं वो क्यों विरोध नहीं हो रहा। वो, वो कहते हैं कि जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है उन्होंने क्या होमोजिनिटी, एक जो यूनिफॉर्मिटी सोसाइटी होती है उसको इन्होंने क्रिएट कर लिया। इन्होंने बताया कि जो पूंजीवादी जो समाज है, जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है, इन्होंने क्या किया, कल्चर इंडस्ट्री का मतलब होता है सांस्कृतिक उद्योग हिंदी में, और कल्चर इंडस्ट्री से तात्पर्य है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम जिन चीज़ों से रूबरू होते हैं, अर्थात डेली जिन चीज़ों को हम देखते हैं, जिनको, जिनके हम संपर्क में आते हैं, जैसे न्यूज़पेपर हो गया, टीवी हो गया, रेडियो हो गया, बुक्स हो गई, मोबाइल हो गया, ये सारी जो चीज़ें हैं जो हमारे डेली काम में आ रही हैं, वो एक्चुअली में क्या है कि हमारे जो आइडियाज़ हैं, हमारी जो चॉइसेज हैं, जो हमारी जो प्रेफरेंस है, जो हमारे चॉइस हैं, जो हमारे व्यूज़ हैं, उनको एक शेप देने का कार्य करती हैं। एक्चुअली थियोडोर एडोर्नो क्या है कि कल्चर इंडस्ट्री की आलोचना करते हैं, वो सांस्कृतिक उद्योग की आलोचना करते हैं। एक्चुअली में पूंजीवादी समाज ने किया क्या, पूंजीवादी समाज ने एक सांस्कृतिक उद्योग की स्थापना कर दी, जिसने क्या किया, सांस्कृतिक उद्योग ने लोगों के दिमाग को कैप्चर कर लिया। ये कहना क्या चाह रहे हैं, ये कहना क्या चाह रहे हैं, पूंजीवादी समाज एक्चुअली, पूंजीवादी समाज है एक्चुअली वास्तव में आइडियोलॉजी और कल्चर के आधार पर लोगों के दिमाग को मैनिपुलेट कर रहा है। कल्चर इंडस्ट्री एक्चुअली में क्या है कि कल्चर इंडस्ट्री एक होमोजिनिटी सोसाइटी की स्थापना कर रही है, समरूपी समाज की स्थापना कर रही है वो, एक होमोजिनिटी सोसाइटी, समरूपी समाज, एक यूनिफॉर्मिटी कह सकते हैं इसको, समरूपी समाज। एक ऐसा समाज जहाँ पर लोगों के विचार, उनका व्यवहार, उनकी जो, उनकी जो विकल्प हैं, विकल्प चयन की जो वो जो होती है प्रेफरेंस है, चॉइसेज है, व्यूज हैं, उनके इंटरेस्ट हैं, उन, उन सबको शेप देने का काम करते हैं ये। तो सोसाइटी को किस प्रकार की बना देते हैं, एक तरह से समरूपी समाज बना देते हैं। तो यहाँ पर थियोडोर एडोर्नो कह रहे हैं अपनी जो कॉन्सेप्चुअल जो टूल है उनके पास, अवधारणात्मक जो उपकरण है कि कल्चर इंडस्ट्री ने किस प्रकार से पूंजीवादी व्यवस्था को सुरक्षा प्रदान की है। कल्चर इंडस्ट्री ने एक्चुअली में वास्तव में पूंजीवादी व्यवस्था को सुरक्षा प्रदान की है। टीवी, रेडियो, बुक्स आदि सभी ने क्या है कि लोगों के दिमाग को मैनिपुलेट कर दिया, उनके दिमाग को एक्चुअली में उन्होंने शेप प्रदान किया ता, ताकि वो विरोध नहीं कर सकें। एक्चुअली में समरूपी समाज की उन्होंने स्थापना कर दी। कल्चर इंडस्ट्री का प्रयोग करके उन्होंने एक होमोजेनाइज्ड सोसाइटी की स्थापना की है, जिससे क्या है कि लोगों की जो चॉइसेज हैं, जो आइडियाज़ हैं, जो व्यूज़ हैं, लोगों के इंटरेस्ट हैं, वो सभी एक्चुअली में क्या है कि वो एक समरूपी हो गए, तो लोग विरोध नहीं करते हैं। फिर एक्चुअली जो कार्ल मार्क्स ने प्रेडिक्ट किया था कि समाज में वास्तव में वर्ग भेद है, पूंजीपति और श्रमिक वर्ग का, उस वर्ग भेद को, उस क्लास क्लास कॉन्फ्लिक्ट को, क्लास डिस्ट्रिक्शन को, वर्ग भेद को एक्चुअली में जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है उन्होंने कल्चर इंडस्ट्री का प्रयोग करके उसको हिडन कर दिया। समझने की कोशिश कीजिए आप, मैं बता रहा हूँ कि हिडन पावर स्ट्रक्चर को अनकवर कर रहे हैं, तो उसको क्या है, इन्होंने क्या किया, हिडन कर दिया, उस क्लास क्लास कॉन्फ्लिक्ट वर्ग भेद को हिडन कर दिया, क्योंकि इन्होंने एक होमोजेनाइज्ड सोसाइटी की स्थापना कर दी, समरूपी समाज की स्थापना कर दी, उसमें क्या है कि सब कुछ कवर हो गया कल्चर इंडस्ट्री के प्रयोग से। ये कॉन्सेप्ट बहुत महत्वपूर्ण है थियोडोर एडोर्नो की। ये इन ये बता रहे हैं कि जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स हैं वो क्या हैं, वो रूट कोज ढूंढ रहे हैं। वो क्या ढूंढ रहे हैं, रूट कोज ढूंढ रहे हैं। मुख्य कारण क्या है, वास्तव में ही समाज में क्रांति क्यों नहीं हुई, जिस प्रकार कार्ल मार्क्स ने प्रेडिक्ट किया था, कल्पना की थी, क्रांति क्यों नहीं हुई, तो उस बात का जवाब थियोडोर एडोर्नो दे रहे हैं। ये क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं, इनके मैंने मेजर वर्क भी आपको बताए, इनकी कल्चर इंडस्ट्री की जो कॉन्सेप्ट बताए। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मैक्स हॉर्केमायर की इंस्ट्रूमेंटल रैशनैलिटी की जो क्रिटिसिज्म करते हैं, हर्बर्ट मर्क्यूजे की वन डायमेंशन मैन, और एक इनकी कंज्यूमरिज्म की जो कॉन्सेप्ट है वो समझेंगे, हेबरमास की कम्युनिकेटिव एक्शन एंड रैशनैलिटी की जो कॉन्सेप्ट है वो समझेंगे, हेबरमास को सेकंड जनरेशन का थ्योरिस्ट क्यों कहा जाता है इस बात को भी हम समझेंगे। तो आज के आज का वीडियो, आज के व्याख्यान में मैंने आपको critical theory इन जनरल समझाने की कोशिश की है। Critical theory की पूरी की पूरी स्टोरी मैंने समझाने की कोशिश की है। एक्चुअली में फ्रैंकफर्ट जो स्कूल है उसका वो मूव शिफ्ट कैसे होता है वो भी बता देता हूँ मैं। फ्रैंकफर्ट स्कूल की स्थापना 1923 में जर्मनी के फ्रैंकफर्ट शहर में हुई। उसके बाद हिटलर के शासन के बाद, हिटलर जब सत्ता में आते हैं तो फ्रैंकफर्ट स्कूल वहाँ से शिफ्ट करके स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थापित करने की कोशिश की जाती है, फिर पेरिस में इसको स्थापित किया जाता है। यूनिवर्सिटीज अमेरिका की अलग अलग यूनिवर्सिटियों में इनको स्थापित करने की कोशिश की जाती है। अंत में कोलंबिया के सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट के साथ इसको अटैच कर दिया जाता है। तो लास्ट में यूएस में स्थापित इसको कर दिया जाता है। सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद यूएस से दोबारा शिफ्ट होकर के ये जर्मनी के फ्रैंकफर्ट शहर में वापस स्थापित की जाती है। तो फ्रैंकफर्ट स्कूल और critical theory इन दोनों को ही हमने समझने की कोशिश की। हमारे तीन थिंकर्स और हैं, उनके व्यूज़ और समझेंगे उन क्रिटिकल थ्योरिस्ट के। आज के वीडियो के लिए thank you so much. Like share subscribe ज़रूर करना। धन्यवाद।